दोस्तों स्वागत है आपको मेरे YouTube channel Ganesh all classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग Bihar board class seventh प्रश्नावली 3.1 का क्वेश्चन नंबर नाइन्थ और टेंथ इस वीडियो में देखेंगे, तो देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए बिना समय के हम करते वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ कह रहा है बबलू ने घर के लिए तीन किलोग्राम पाँच सौ ग्राम क्या खरीदे हैं, आलू, और दूसरा एक किलोग्राम बैंगन खरीदे हैं, एवं अफसाना ने अफसाना ने टू किलोग्राम क्या खरीदे हैं, टू किलोग्राम और पचास ग्राम चीनी खरीदे हैं, और दूसरा क्या खरीदे हैं, दूसरा सामान दो किलोग्राम दो सौ पचास ग्राम बेसन खरीदे हैं। तो कह रहा है किसने वजन में अधिक सामान खरीदे हैं और कितना, इसमें से पूछ आपको बताना है बबलू ने ज़्यादा सामान खरीदा है या फिर अफसाना ने, और इसको कैसे पहचानेंगे कि कौन ज़्यादा खरीदे और कौन कौन खरीदे हैं। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें बबलू का सामान अलग जोड़ देंगे और अफसाना का सामान अलग जोड़ देंगे, और जो ज़्यादा होगा उसमें से हम घटा देंगे। कैसे, तो देखिए हम लिख देंगे बबलू ने बबलू द्वारा बबलू द्वारा खरीदा गया खरीदा गया कुल सामान।
तो यहाँ पे हम चलते हैं अपने।
क्या करेंगे हम, बबलू द्वारा खरीदा गया कुल सामान, यानी कि कुल का मतलब होता है पूरा सामान, टोटल कितना सामान खरीदे हैं बबलू। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे पहला है तीन किलो पाँच सौ ग्राम आलू, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं तीन दशमलव पाँच सौ ग्राम क्या है, आलू है। और दूसरा क्या है, दूसरा इसके बाद यह एक किलोग्राम बैंगन, तो लिख देंगे यहाँ पे किलो में लिखेंगे इनको एक किलो, और ग्राम में कुछ भी नहीं है तो क्या करेंगे हम शून्य डाल देंगे तीन तीनों के सामने, किलोग्राम यह हो गया। अब इनको हम क्या करेंगे, जोड़ेंगे, ऐड करेंगे। तो ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, शून्य में शून्य जोड़ेंगे शून्य, शून्य में शून्य जोड़ेंगे शून्य, और पाँच में शून्य जोड़ेंगे तो पाँच दशमलव और तीन और एक को जोड़ेंगे तो चार किलोग्राम हो गया। ये हो जाएगा किलोग्राम में, यानी कि चार किलो पाँच सौ ग्राम हो जाएगा। किसके द्वारा खरीदा गया सामान, बबलू के द्वारा। अब जोड़ेंगे अफसाना के द्वारा कितना सामान खरीदा गया वो लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे अफसाना द्वारा खरीदा सॉरी खरीदा गया कुल सामान। अब हम लिखेंगे यहाँ पे फिर से, तो यहाँ पे हम लिख देंगे अफसाना कितना खरीदे हैं सामान। यहाँ पे देखिए अफसाना ने टू किलोग्राम पाँच सौ ग्राम चीनी खरीदे हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे टू किलो और पचास ग्राम, पचास ग्राम क्या खरीदे हैं, चीनी। तो लिख देंगे किलोग्राम में किलोग्राम, इसमें भी किलोग्राम में लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे किलोग्राम में, और ये भी हो जाएगा किलोग्राम।
अब इसके बाद लिखेंगे यहाँ पे दोस्तों, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है क्या चीज़, टू किलोग्राम और दो सौ पचास ग्राम बेसन खरीदे हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन है क्या खरीदे, कितना खरीदे हैं, टू किलो और पाँच सौ कितना है, दो सौ पचास ग्राम। तो लिखेंगे दो सौ, इनके सामने पाँच और ये शून्य, दो सौ पचास ग्राम क्या खरीदे हैं, कितना है, दो सौ पचास ग्राम। तो लिखेंगे दो सौ, इनके सामने पाँच और ये शून्य, दो सौ पचास ग्राम क्या खरीदे हैं, बेसन खरीदे हैं किलोग्राम। तो हम इसको भी क्या करेंगे, इसी प्रकार से जोड़ेंगे। तो शून्य में शून्य जोड़ेंगे शून्य, पाँच में शून्य जोड़ेंगे, पाँच में पाँच जोड़ेंगे तो शून्य, पाँच पाँच दस के शून्य और दो और एक तीन हो जाएगा। और दशमलव में है तो दशमलव लिख देंगे और यहाँ पे क्या लिखेंगे, दो दो चार। तो इसमें देखिए ये कि, कितना किलोग्राम खरीदे हैं, किलोग्राम खरीदे हैं। ये देखिए यहाँ पे ये अफसाना जो है चार किलो तीन सौ ग्राम खरीदे हैं टोटल सामान। तो हम क्या करेंगे, अब इसमें देखेंगे कौन सा सामान ज़्यादा खरीदे कौन कम खरीदे। तो यहाँ पे देखिए बबलू क्या कितना सामान खरीदे, चार किलो पाँच सौ ग्राम और ये चार किलो तीन सौ ग्राम खरीदे हैं। तो ज़्यादा किसने खरीदे हैं, चार किलो पाँच सौ ग्राम ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि मैंने आपको बताया है दशमलव में देखना है, आपको सबसे पहले शुरू में देखना है किसकी संख्या ज़्यादा है। तो किसकी संख्या ज़्यादा है, दोनों में सेम है, तो हम इसे आगे देखेंगे, इसे आगे जाएंगे दशमलव के आगे जाएंगे तो यहाँ पे इसमें क्या है पाँच और इसमें क्या है तीन, तो ज़्यादा किसका हो रहा है ये, तो ये इसमें से हम क्या करेंगे, इनको माइनस करेंगे। सामान ज़्यादा किसने खरीदा है, बबलू ने, तो यहाँ पे लिखेंगे बबलू ने, बबलू ने बराबर यहाँ पे लिखेंगे चार दशमलव पाँच सौ ग्राम और माइनस करेंगे कितना, यहाँ पे माइनस कर देंगे कितना, चार दशमलव तीन सौ ग्राम। ये किसका है, यहाँ पे जो लिखे हैं माइनस जो किए हैं ये किसका है, ये है अफसाना का, तो लिखेंगे अफसाना ने, अफसाना ने सामान खरीदा इतना का। तो हम इसमें से क्या करते हैं, इनको माइनस करते हैं। इसको माइनस कीजिएगा तो यहाँ पे हो जाएगा ये किलोग्राम में, सॉरी हो जाएगा, इनको किलोग्राम में लिखिएगा, किलोग्राम में, किलोग्राम में। अब इनको देखिए यहाँ पे शून्य में से शून्य जोड़ेंगे, शून्य शून्य पाँच तीन आठ और यहाँ सॉरी शून्य पाँच में से तीन जाएगा तो दो, घटाना है हमें दो, और यहाँ पे चार में से चार गया तो शून्य, यानी कि यहाँ पे देखिए दो सौ ग्राम किसने ज़्यादा खरीदा है, बबलू ने। तो यहाँ पे लिखेंगे हम बराबर में क्या लिखेंगे, बबलू ने, बबलू ने जीरो दशमलव इतना किलोग्राम, किलोग्राम सामान अधिक खरीदे, अधिक खरीदे, खरीदे। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा।
अब हम देख लेते हैं दस नंबर।
तो दस नंबर देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या कह रहा है, दस नंबर कह रहा है पंद्रह मीटर कॉमा छः दशमलव पाँच मीटर से कितना अधिक है। तो दोस्तों इसको हम किस प्रकार से हल करेंगे, तो यहाँ पे देखिए कह रहा है पंद्रह मीटर से क्या, पंद्रह मीटर में से क्या करना है, छः दशमलव पाँच मीटर को कम करना है, घटाना है, तभी तो पता चलेगा ना मीटर से कितना अधिक है और कितना कम है। तो चलिए हम इनको देख लेते हैं।
तो यहाँ पे हम देख पंद्रह है दशमलव लिखेंगे और यहाँ पे ये क्या है दूसरा छः दशमलव पाँच, इतना आपको क्या करना है माइनस करना है, ये इनको क्या करना है माइनस।
करेंगे दोस्तों यहाँ पे देखिए लेते हैं।
और इनके सामने पाँच के सामने कुछ भी नहीं है तो हम क्या करेंगे शून्य डाल देंगे और इसको क्या करेंगे हम माइनस करेंगे। क्या है मीटर में है, मीटर में है तो मीटर में लिख देंगे। और देखिए दस में से पाँच को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच, और यहाँ पे ये बच गया कितना चौदह, चौदह में से छः गया तो आठ छः चौदह आठ, यही क्या हो जाएगा मीटर आंसर हो जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।